Hello students, P SIWAICH online education मंच poltical science की रेगुलर क्लासेस। आज की class में हम पढ़ेंगे आपकी समकालीन विश्व राजनीति की बुक का तीसरा Chapter, थर्ड Chapter है, जो कि है समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व। अमेरिका का समूचे विश्व में जो वर्चस्व देखने को मिला, उसके अंदर राजनीति का जो प्रभाव समूचे विश्व पर देखने को मिला, इन बातों का हम इस Chapter में अध्ययन करें या पढ़ेंगे उन Chapter को। अब इस Chapter में, ये जो Chapter अंतर्राष्ट्रीय स्तर का हम पढ़ रहे हैं अमेरिका की राजनीति से जुड़ा हुआ, तो इसमें हम भारत की राजनीति का जो जुड़ाव है उसके बारे में भी पढ़ेंगे और समझेंगे। इस Chapter में ये जो दिया हुआ है अमेरिका की राजनीति के बारे में सब कुछ बातें होंगी, इसमें भारत, यूएनओ इत्यादि और अन्य देशों का भी इसमें उल्लेख होगा कि किस प्रकार से विश्व राजनीति में इनका एक दूसरे का जुड़ाव है। और मेन जो इसमें दिया हुआ है वो है अमेरिकी वर्चस्व के बारे में, अमेरिका के वर्चस्व के बारे में, किस प्रकार से यह महाशक्ति के रूप में उभरा, किस प्रकार से इस महाशक्ति ने अपना वर्चस्व समूचे विश्व को दिखाया। आपको यदि ये अच्छे से समझना है और अच्छे बेहतर से ढंग से समझना है तो इस सीरीज को अच्छी तरह से देखें और समझें। इस class से आपको बिल्कुल बखूबी मालूम हो जाएगा कि किस प्रकार से अमेरिकी वर्चस्व समूचे विश्व पर देखने लगा। अब इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बता दूं कि poltical science की फर्स्ट एंड सेकंड Chapter की जो सीरीज है हमारी, वो इस पी siwaich online education मंच पर उपलब्ध है। आपको ये और बेहतर ढंग से यदि समझना है तो उस, उन वीडियो को भी शुरू से देखें। आपको वो वीडियो जब समझ में आ जाएंगे, अच्छे से उनको देखेंगे, पढ़ेंगे, तो ये Chapter और बेहतर ढंग से आपको अच्छे से समझ में आएगा। इस class को आप देखें और समझें, आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए, 12th class का समकालीन विश्व राजनीति की जो पुस्तक है आपकी, उसका थर्ड Chapter है समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व। इस Chapter की जो शुरुआत है, समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व, इस Chapter की जो शुरुआत है वो उसमें एक किस्सा दिया हुआ है 9/11 के हमलों का। 9/11 के हमलों का। 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर जो हमले हुए, आतंकवादी हमले हुए, उनके बारे में जिक्र हुआ है, वो किस प्रकार से हमले हुए थे, इन बातों का यहां पर इस Chapter में पहले वाक्य एक दिया गया है, यह चीज उल्लेख आपको बताई गई है। जरा देखें हम इसमें क्या बताया हुआ है। 2001 के सितंबर में न्यूयॉर्क स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ। इसे समकालीन इतिहास की धारा को मोड़ देने वाली घटना के रूप में देखा जाता है। यहां हमले और उसके बाद की स्थिति को बयान करते एक तस्वीर दी गई है। ये जो तस्वीर दिखाई गई थी आपको, ये उसी हमले को बयान करती है या उसी हमले के बारे में हमको जानकारी बताती है। हमने देखा कि शीत युद्ध के अंत के बाद संयुक्त राज्य अमेरिका विश्व की सबसे बड़ी ताकत बनकर उभरा और दुनिया में कोई उसकी टक्कर का प्रतिद्वंदी ना रहा। हमने ये चीज देखी आपके सेकंड जो चैप्टर है आपका सेकंड, द्विध्रुवीयता का अंत, उसमें हमने अच्छे से समझा था कि जिस प्रकार से सोवियत संघ का विघटन हो गया, जो कि अमेरिका के सामने एक महाशक्ति बनकर बैठा था या खड़ा था, उसका प्रतिद्वंदी था वो विश्व में, उसकी जो शक्ति है उसको चुनौती देने वाला कौन था? सोवियत संघ, अमेरिका की शक्ति। जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तो उसकी टक्कर का प्रतिद्वंदी विश्व में अब कोई नहीं बचा, और इस बात का फायदा किसको मिला? अमेरिका को मिला, और उसने बखूबी इस बात का फायदा उठाया। अब वह समूचे विश्व की एक अकेली महाशक्ति बनकर बैठ गया और विश्व में एक ध्रुवीय विश्व का आरंभ हुआ। देखिए, इस घटना के बाद के दौर को अमेरिकी प्रभुत्व या एक ध्रुवीय विश्व का दौर कहा जाता है। इस अध्याय में हम अमेरिकी प्रभुत्व को प्रकृति, विस्तार और सीमा को समझने की कोशिश करेंगे। पहले खाड़ी युद्ध से लेकर अमेरिकी अगुवाई इराक पर हमले तक की घटनाओं का एक सिलसिला। देखिए, जो पहला खाड़ी युद्ध हुआ उससे लेकर इराक पर जो अमेरिका द्वारा हमला किया गया तब तक की घटनाओं का, कुछ घटनाओं का उल्लेख इस चैप्टर में आपको बताया गया है या दिया गया है, और इनके बारे में हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार से गल्फ वॉर हुआ था, खाड़ी युद्ध, प्रथम खाड़ी युद्ध किस प्रकार से हुआ, इराक पर किस प्रकार से अमेरिका ने हमला किया था, किस प्रकार से आतंकवाद के खिलाफ अमेरिका का सख्त रवैया हुआ, इन चीजों का हम अध्ययन इस चैप्टर में करें। एक ध्रुवीय विश्व के उभार, इस कथा, एक ध्रुवीय विश्व के उभार की इस कथा की शुरुआत हम इस घटनाक्रम के जिक्र से करेंगे। इसके बाद हम थोड़ा ठहर कर वर्चस्व की अवधारणा के सहारे इस प्रभुत्व की प्रकृति को समझने के प्रयास करेंगे। अमेरिकी वर्चस्व की राजनीतिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक पहलुओं की जांच परख के बाद हम यह देखेंगे कि अमेरिका से निपटने के लिए भारत के पास नीतिगत विकल्प क्या हैं, ये हम समझेंगे। देखिए, मैंने आपको बताया कि जिस प्रकार से हम अमेरिका की राजनीति का या अमेरिका महाशक्ति यूएसए है जो, उसकी राजनीति का प्रभाव समूचे विश्व पर देखेंगे और उसके प्रभुत्व का, उसके विस्तार का देखेंगे कि किस प्रकार से उसकी शक्ति विस्तार हुआ। तो उसके साथ हम भारत का भी जुड़ाव उसके साथ देखेंगे और समझेंगे। भारत के जुड़ाव से ऐसा है कि जिस प्रकार से अमेरिका महाशक्ति बनकर बैठा है और जिस प्रकार से यह समूचे विश्व पर अपना वर्चस्व स्थापित करने की होड़ में है, तो उस प्रकार से देख सकते हैं कि कैसे उसको चुनौती दी जा सकती है भारत के द्वारा, क्या विकल्प हैं उससे निपटने के लिए भारत के पास में, ये हम देखेंगे। अध्याय के अंत में हम इस बात पर विचार करेंगे कि अमेरिका वर्चस्व के सामने क्या कोई चुनौती आन खड़ी है और क्या अमेरिकी वर्चस्व से उभरा जा सकता है। चैप्टर के एंड में हम ये चीजें देखेंगे कि अमेरिके के वर्चस्व जो है, अमेरिकी वर्चस्व के सामने क्या कोई चुनौती आ गई है और क्या उस वर्चस्व को उभरा जा सकता है, उस वर्चस्व को, वर्चस्व को खत्म किया जा सकता है। आयशा, जाबू और आंद्रेई। देखिए इस चैप्टर में जितनी भी घटनाएं दी गई हैं या बताई गई हैं, उसमें मैं आपको बता दूं, ये एक वाक्य दिया गया है अमेरिकी हमले की घटना का। अमेरिका ने जिस प्रकार से अन्य स-, आतंकवादी संगठनों को खत्म करने के लिए उनके स-, स्थानों पर, उनके ठिकानों पर जिस प्रकार से बमबारी की थी या हमले किए थे, तो उसमें कहीं ना कहीं आम नागरिकों का जीवन भी हताहत हुआ था। और ऐसा ही यह उदाहरण यहां पर बताया गया है। वो देखेंगे हम किस प्रकार से हुआ, देखिए अच्छी तरह से समझेंगे आप। बगदाद के छोर पर कायम एक school में पढ़ रही आयशा अपनी पढ़ाई लिखाई में अव्वल थी। उसने सोचा था कि आगे किसी विश्वविद्यालय से डॉक्टरी की पढ़ाई करेंगी। जो आयशा है बगदाद के एक छोर पर, बगदाद में वहां पर एक school है, वहां पर पढ़ रही थी और वो पढ़ाई लिखाई में बहुत अच्छी थी। कैसी थी? बहुत अच्छी थी। उसने सोचा था कि मैं किसी विश्वविद्यालय में पढ़ूंगी, किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ूंगी अच्छी में, और डॉक्टर बनूंगी। क्या बनूंगी? डॉक्टर बनूंगी। सन 2003 में उसकी एक टांग जाती रही, टांग जाती रही। उसका रीजन क्या रहा, उसका पैर क्यों गया? देखिए, वह एक ठिकाने में अपने दोस्तों के साथ छुपी हुई थी और तभी हवाई हमले में दागी हुई एक मिसाइल उसके ठिकाने पर आ गिरी। जिस ठिकाने पर आयशा छुपी हुई थी, जिस ठिकाने पर वह छुपी, और छुपी हुई क्यों थी कि जिस प्रकार से अमेरिका बमबारी कर रहा था सैनिक ठिकाना, आतंकवादी ठिकानों पर, तो वहां पर जो आम नागरिक है वो बम जो गिर रहे थे, जो मिसाइलें गिर रही थी, वो कोई ये देखकर थोड़ी गिर रहे थे कि यहाँ आतंकवादी छुपे हैं कि आम नागरिक। तो उसी प्रकार से उनको अमेरिका ने हमले किए आतंकवादी संगठनों को खत्म करने के लिए, आतंकवादी जो ठिकाने उनको समाप्त करने के लिए। लेकिन हुआ क्या? हुआ यह कि जो आम नागरिक हैं कहीं ना कहीं उनके जीवन को, उनकी जीवन हानि को भी बहुत नुकसान उठाना पड़ा। और उसी के उदाहरण यहाँ पे बताए गए कि वो एक ठिकाने में अपने दोस्तों के साथ छुपी हुई थी और अमेरिकी विमानों द्वारा जो हमले किए गए वहां से एक मिसाइल उसके ठिकाने पर आ गिरी और उसमें वो घायल हुई। देखिए, आयशा अब फिर से चलना फिरना सीख रही है। घायल होने के बाद की स्थिति है, अब भी उसकी योजना डॉक्टर बनने की है, लेकिन तब भी जब विदेशी सेना, लेकिन तभी जब विदेशी सेना उसके देश को छोड़कर चली जाए। उसकी जो योजना है, पैर जाने के बाद भी वो चलना फिरना सीख रही है और उसकी जो योजना है, अब भी जो प्लानिंग कर रही है, वो अपनी जीवन प्लानिंग कर रही है, जो अपने व्यक्तित्व के बारे में जो सोच रही है, उसकी वही सोच है कि मैं डॉक्टर बनूंगी। लेकिन कंडीशन क्या सोच रही है कि जो विदेशी सेना है जो उसके देश में आई हुई है वो वहां से चली जाए, उस स्थिति से निकल जाए। डरबन, दक्षिण अफ्रीका का रहने वाला जाबू, आयशा का किस्सा हो गया, अब है जाबू का। तीन का दिया है इसमें आपके बुक में।
आयशा, जाबू और आंद्रेई। डरबन दक्षिण अफ्रीका के रहने वाले जाबू एक प्रतिभाशाली कलाकार है। उसकी चित्रकारी पर पारंपरिक जनजातीय कला का गहरा असर है। उसकी जो योजना है, उसकी योजना आर्ट school में पढ़ने और इसके बाद अपना स्टूडियो खोलने की है। उसकी प्लानिंग क्या है? आयशा की तो डॉक्टर बनने की थी, उसकी है अपनी जो आर्टिस्ट है वो एक, क्या है वो? आर्टिस्ट, और उसकी अपनी आर्ट को अच्छा खिलाने की, अच्छा समझाने की उसकी प्लानिंग है। वो चाहता है कि मैं एक आर्टिस्ट बनूं अच्छा, क्योंकि उस पर, उसके जीवन पर, उसके परंपरा का, जनजातीय कला का उस पर गहरा असर हुआ है और उसको आर्ट school में पढ़ने का मन है। इसके बाद वह स्टूडियो खोलना चाहता है अपना खुद का, लेकिन उसके पिता चाहते हैं कि जाबू एमबीए की पढ़ाई करे और परिवार का व्यवसाय संभाले। व्यवसाय फिलहाल मंदा चल रहा है और जाबू के पिता सोचते हैं कि वह परिवार के व्यवसाय को फायदेमंद बनाएगा। ये उसके पिता की सोच है। युवा आंद्रेई पर्थ ऑस्ट्रेलिया में रहता है। वो जाबू का है, अब है ये आंद्रेई का। आंद्रेई पर्थ ऑस्ट्रेलिया में रहता है। उसके माँ-बाप बतौर अप्रवासी रूस से आए हैं। चर्च जाते वक्त जब वह नीली जीन्स पहन लेता है तो उसकी मां आपे से बाहर हो जाती है। वह चाहती है कि आई चर्च में सभ्यता शालीन दिखाई दे। जो आंद्रेई है वो चर्च में जब जाए वो सभ्यता के साथ और शालीनता के साथ दिखाई पड़े, सभ्यशालीन दिखाई पड़े। आंद्रेई आई अपनी मां को बताता है कि जीन्स कूल है, कूल है वो है, जीन्स में कूल रहता है और जीन्स पहनकर उसे आजादी का एहसास होता है। आंद्रेई के पिता उसकी मां को याद दिलाते हैं कि हम लोग भी लेनिनग्राद में रहते हुए अपने जवानी के दिनों में जीन्स पहनते थे और उसी कारण से जिससे आज आंद्रेई पहनता है। आंद्रेई की अपनी मां से बहस हुई। हो सकता है जाबू को वह विषय पढ़ना पड़े जिसमें उसकी दिलचस्पी नहीं। इससे अलग आयशा की एक टांग जाती रही और उसका सौभाग्य है कि वह जीवित है। हम इन समस्याओं के बारे में एक साथ चर्चा करेंगे। कैसे कर सकते हैं? हम ऐसा कर सकते हैं और हमें ऐसा जरूर करना चाहिए। हम इस अध्याय में देखेंगे कि तीनों एक न एक तरीके से अमेरिकी वर्चस्व का शिकार है, अमेरिकी वर्चस्व का शिकार है। आयशा, जाबू और आंद्रेई की चर्चा पर हम फिर से लौटेंगे, लेकिन पहले इस बात को समझें कि अमेरिकी वर्चस्व की शुरुआत कैसे हुई और आज यह विश्व में कैसे असरमंद है।
अब अमेरिकी वर्चस्व की शुरुआत के बारे में मैं आपको बताऊं, क्या यह वर्चस्व, अमेरिका के वर्चस्व की हम बात कर रहे हैं, क्या यह वर्चस्व हमने सोवियत संघ के विघटन के बाद देखा? नहीं। अमेरिका का जो वर्चस्व है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, जब अमेरिका ने जापान पर, जापान के हिरोशिमा और नागासाकी शहरों पर जब परमाणु हमले किए थे, तब भी देखने को मिला था। यह अमेरिका का वर्चस्व ही तो था जब उसने जापान पर परमाणु हमले के और हिरोशिमा और नागासाकी शहरों को तबाह कर दिया था। जापान को घुटने टेकने पड़े थे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान। यह आया है आपके फर्स्ट चैप्टर में। तो ऐसी स्थितियों में आपको पता लगेगा कि अमेरिका का वर्चस्व तो हम पहले से ही देख रहे थे, ना कि सोवियत संघ के विघटन के बाद की स्थिति देखने को। जब सोवियत संघ का विघटन हो गया तब से नहीं, हम तो उसका वर्चस्व पहले से देखते आ रहे थे। देखिए, हम अपनी चर्चा में संयुक्त राज्य अमेरिका की जगह ज्यादा लोकप्रिय शब्द अमेरिका का इस्तेमाल करेंगे। पूरा नाम संयुक्त राज्य अमेरिका है, यूएसए इसका, लेकिन हम अमेरिका का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन यहां यह याद रखना उपयोगी होगा कि अमेरिका शब्द से उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका नामक दो महाद्वीपों का अर्थ ध्वनित होता है। अमेरिका से यह समझ में आता है ये दो महाद्वीपों का अर्थ। और संयुक्त राज्य अमेरिका मात्र अमेरिका का शब्द प्रयोग खुद में उस वर्चस्व का प्रतीक है। जो अमेरिका है वो किसके लिए यूज होता है? यूएसए के लिए। नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत। देखिए, अब हमारी जो चर्चा है, जो चर्चा आई थी आंद्रेई, जाबू और आयशा वाली, वो समाप्त हुई। अब यहां आती है नई विश्व व्यवस्था की शुरुआत, कि किस प्रकार से विश्व में नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी गई, किस प्रकार से उसको नई विश्व व्यवस्था माना गया। सोवियत संघ जब विघटित हो गया उसके बाद की स्थिति को नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी गई है और वो किस प्रकार से दी गई है टाइटल ये देखें। सोवियत संघ के अचानक विघटन से हर कोई आश्चर्यचकित रह गया। हर कोई ये सोच रहा था कि इतनी महाशक्ति कैसे बिखर गई। दो महाशक्तियों में अब एक का वजूद तक ना था, जबकि दूसरा अपनी पूरी ताकत या कहें कि बढ़ी हुई ताकत के साथ कायम था। एक महाशक्ति सोवियत संघ विघटित हो गई, लेकिन वहीं दूसरी जो महाशक्ति है वो अपनी पूरी ताकत के साथ, और या कहें बढ़ी हुई ताकत, बढ़ी हुई ताकत क्यों? बढ़ी हुई ताकत हम इसलिए कह सकते हैं कि हम समझते हैं कि कहीं ना कहीं जब एक प्रतिद्वंदी उसका समाप्त हो जाए तो कहीं ना कहीं उसी की शक्ति को सब कुछ माना जा सकता है। इस तरह जान पड़ता है कि अमेरिका के वर्चस्व की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई, 1991 में हुई, जब एक ताकत के रूप में सोवियत संघ अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य से गायब हो गया। एक हद तक यह बात सही है, लेकिन हमें इसके साथ साथ दो और बातों का ध्यान रखना होगा। पहली बात तो यह है कि अमेरिकी वर्चस्व के कुछ पहलुओं का इतिहास 1991, उन्नीस तक सीमित नहीं है, बल्कि इससे कहीं पीछे दूसरे विश्व युद्ध की समाप्ति के समय 1945 तक जाता है। और इस बारे में बता दिया कि जब अगस्त 1945 में परमाणु हमले किए गए थे जापान पर अमेरिका द्वारा। इस पहलू के बारे में हम इसी अध्याय में पढ़ेंगे। दूसरी बात, अमेरिका ने उन्नीस सौ इक्यानवे से ही 1991 से ही वर्चस्वकारी ताकत की तरह बर्ताव करना नहीं शुरू किया। दरअसल यह बात ही बहुत बाद में जाकर साफ हुई कि दुनिया वर्चस्व के दौर में जी रही है। यह हमको समझना है। देखें, आइए हम उस प्रक्रिया की चर्चा करें जिसने अमेरिकी वर्चस्व की जड़ों को ज्यादा गहरे तक जमा दिया। 1990 के अगस्त में इराक ने कुवैत पर हमला किया। अब यहां से जो स्टार्ट हो रहा है, यह आप बोल सकते हैं कि आपका मुख्य टॉपिक बोल सकते हैं इसको। और क्यों? क्योंकि खाड़ी युद्ध, जो प्रथम खाड़ी युद्ध की जो घटना है वो अब यहीं से स्टार्ट होती है। खाड़ी युद्ध शॉर्ट में आपको थोड़ा सा बता देता हूं, फिर बुक के रीड के हिसाब से हम पढ़ते चलेंगे। खाड़ी युद्ध था क्या? कुवैत तेल संसाधनों का भंडार, विशाल भंडार है कुवैत के पास में। अब इराक ने कुवैत पर कब्जा कर लिया। क्या कर लिया? कब्जा कर लिया। इराक को यूएनओ द्वारा समझाया गया, राजनीतिक प्रयास भी किए गए उसको समझाने के कि कुवैत को आजाद कर दो भाई, वहां से हट जाओ, लेकिन इराक ने नहीं मानी, इराक वहां से नहीं हटा। तब अमेरिका ने और यूएन के कुछ अन्य सदस्य देश, लगभग 34 देशों ने मिलकर छह लाख साठ हजार की सेना के साथ उस पर हमला बोल दिया इराक पर, और इराक की हार हुई। इस पूरी संभावना को अमेरिका द्वारा एक अभियान द्वारा संचालित किया गया था या अंजाम दिया गया था, वो था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। इस चैप्टर में हम चार ऑपरेशन के बारे में, चार अभियानों के बारे में पढ़ेंगे और पहला इसी घटना के साथ जुड़ा हुआ है। कौन सी घटना आपकी? पहला जो प्रथम खाड़ी युद्ध है वो इसी घटना के साथ जुड़ा हुआ है, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। इसी युद्ध को, बहुत बड़ा युद्ध था, आप समझ रहे हैं, छह लाख साठ हजार की सेना बहुत बड़ी सेना होती है। इसको सभी, जो इराक का जो राष्ट्रपति था सद्दाम हुसैन, उसके द्वारा सभी युद्धों का एक युद्ध या युद्धों की मां भी कहा गया था। ये शॉर्ट कहानी है आपके प्रथम खाड़ी युद्ध की। यही है प्रथम खाड़ी युद्ध, इराक द्वारा कुवैत को कब्जा लेना और अमेरिका और यूएन द्वारा मिलकर उसको आजाद कराना। एक ऑपरेशन, एक अभियान चलाया गया था, उसका नाम मैंने आपको बता दिया, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। अब ये जो पूरी घटना है इसको हम आपकी बुक के माध्यम से देखते हैं, समझते हैं। मैंने आपको सिंपल लैंग्वेज में बता दिया। 1990 के अगस्त में इराक ने कुवैत पर हमला किया और बड़ी तेजी से उस पर कब्जा जमा लिया। इराक को समझाने बुझाने की तमाम राजनयिक कोशिशें जब नाकाम रहीं तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने कुवैत को मुक्त कराने के लिए बल प्रयोग की अनुमति दे दी। देखिए, अब आप ये अच्छी तरह से समझें कौन सी स्थिति को? कि कहां तो जब तक लगभग 45 सालों तक जब ये शीत युद्ध की स्थिति बनी रही अमेरिका और सोवियत के संघ के मध्य, तब यूएन कहां था? यूएन का कोई भी फैसला ऐसा नहीं आया जिसके माध्यम से इस युद्ध में ये लगे कि यूएन का कोई फैसला आया है। इसको इसलिए नाटकीय युद्ध की संज्ञा, वो फैसले की संज्ञा दी गई थी। इसको नाटकीय फैसला इसको यूएन का इसलिए कहा गया क्योंकि लगभग 45 सालों तक इसने कोई भी अपना फैसला, महत्वपूर्ण फैसला दिया नहीं था और अचानक से अब ऐसे फैसला लेने के इराक के खिलाफ शक्ति का जो बलपूर्वक जो उसको आज़ाद करने का जो फैसला लिया था उसको नाटकीय फैसले की संज्ञा दी गई थी। देखिए, बल प्रयोग की अनुमति दे दी। बल प्रयोग मतलब कि सैन्य ताकत के साथ में उसको आज़ाद कराने की। शीत युद्ध के दौरान ज्यादातर मामलों में चुप्पी साध लेने वाले संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र संघ के लिहाज से यह एक नाटकीय फैसला था। अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने इसे नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी। चौंतीस देशों को मिली जुली और छह लाख साठ हजार सैनिकों की भारी भरकम फौज ने। अब आप इस चीज को गौर से देखें, अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने इसको नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी है। जो ये नाटकीय फैसला दिया गया था यूएन के द्वारा, तो आप इसको जो अमेरिकी राष्ट्रपति थे जॉर्ज बुश, उन्होंने इसको नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा कह डाला कि ये तो भैया नया विश्व है, नई विश्व व्यवस्था है, इसमें ऐसे ही फैसले लिए जाएंगे, शक्ति से कार्रवाई की जाएगी। अब पहले वाला मामला नहीं रहा। अब इसमें अमेरिका का वर्चस्व दिखा के नहीं दिखा, क्योंकि कहीं ना कहीं संयुक्त राष्ट्र संघ में सबसे बड़ी महाशक्ति था कौन? अमेरिका। ये स्थितियां देखने को मिली और तभी तो कहा है कि अमेरिका का जो वर्चस्व समूचे विश्व पर देखने को मिला। इसे नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दे दिया जॉर्ज बुश ने, अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे उन्होंने। अब हुआ क्या, चौंतीस देश मिल गए, चौंतीस देश मिल गए, उसमें छह लाख साठ हजार की संख्या में सैनिक थे, जिसमें से अकेले अमेरिका के पिचहत्तर प्रतिशत अकेले सेना की फौज, मतलब अमेरिका की फौज थी, या कह सकते हैं अमेरिका की सेना थी। 75 परसेंटेज किसकी सेना थी? अमेरिका की। देखिए वर्चस्व कितना है कि चौंतीस देशों की मिलीजुली और छह लाख साठ हजार सैनिकों की भारी भरकम फौज ने इराक के विरुद्ध मोर्चा खोला और उसे परास्त कर दिया, उसे हरा दिया। इस प्रथम खाड़ी युद्ध कहा जाता है, इसे प्रथम खाड़ी युद्ध कहा जाता है। अब इन आंकड़ों के बारे में आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। संयुक्त राष्ट्र संघ के इस सैन्य अभियान को ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म कहा जाता है। कि देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ का ये जो अभियान है, संयुक्त राष्ट्र संघ, कौन सा? संयुक्त राष्ट्र संघ का ये अभियान था, संयुक्त राष्ट्र संघ का। क्या था ये? सैन्य अभियान। क्या था? सैन्य अभियान। और इसको नाम क्या दिया गया था? इसको हम बोल सकते हैं, इसको नाम दिया गया था operation desert storm. Operation desert storm, ठीक है, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Operation desert storm, operation desert storm कहा जाता है। कितने देश सम्मिलित थे इसमें? चौंतीस देश। कितने देश सम्मिलित थे? चौंतीस देश सम्मिलित थे। कितनी सेना थी इस चौंतीस देशों की मिलीजुली? छह लाख साठ हजार सैनिकों की। कितनी? छह लाख साठ हजार सैनिकों की। अकेले अमेरिका की, अकेले अमेरिका की यूएसए जो था, यूएसए के द्वारा कितनी थी इसमें? पिचहत्तर प्रतिशत। कितनी थी? सेवेंटी फाइव परसेंटेज थी अकेले अमेरिका की थी इसमें छह लाख साठ हजार में से। अब सोचिए कि अमेरिका का वर्चस्व दिखा के नहीं, इसे नाम क्या दिया गया था? Operation desert storm. Operation desert storm इसको नाम दिया गया था। तो ये आंकड़े आपको अच्छे से समझने चाहिए या ध्यान रखना, ठीक है। देखिए, जो एक हद तक अमेरिकी सैन्य अभियान ही था। क्यों था एक हद तक ये अमेरिकी सैनिक सैन्य अभियान, इसको क्यों कहा गया है? वैसे किसका था ये? वैसे था ये संयुक्त राष्ट्र संघ का। किसका था? संयुक्त राष्ट्र संघ का। लेकिन इसे अमेरिका का सैन्य अभियान क्यों किया गया था कि इनकी जो चौंतीस जो देश थे, इनके चौंतीस देशों की जो मिलीजुली सरकार थी, उनकी सेना कितनी थी? छह लाख साठ हजार। कितनी थी? छह लाख साठ हजार। अब आप इसमें से अकेले अमेरिका की थी, यूएसए की अकेले पिचहत्तर प्रतिशत, तो इसको अमेरिका का क्या कहा गया? सैन्य अभियान। एक हद तक अमेरिका का सैन्य अभियान बताया गया, इसको अमेरिका का सैन्य अभियान बताया गया था, ठीक है। ये चीज स्थिति यहां को दर्शाती है इसको। अब ये चीज हमें अच्छी तरह से समझ लेनी चाहिए कि अमेरिका के जो ये सैन्य अभियान बताया गया है या संयुक्त राष्ट्र संघ के मिलीजुली जो चौंतीस देश थे, उनमें अमेरिकी जनरल, मतलब अमेरिकी सेना का संचालन करने वाले अमेरिकी जनरल नॉर्मन शॉर्जकॉफ इस सैन्य अभियान के प्रमुख थे। कौन थे? नॉर्मन शॉर्जकॉफ। और चौंतीस देशों की इस मिलीजुली सेना में पिचहत्तर प्रतिशत सैनिक अमेरिका के ही थे, ठीक है। ये आंकड़ा आपको अच्छे से ध्यान रखना है। ये क्यों ध्यान रखना है मैं आपको अच्छे से समझा दूं। देखिए, आपके एग्जाम्स की वजह से या एग्जाम में ये चार ऑपरेशंस में से मैंने आपको बताया था कि इस चैप्टर में टोटल हम पढ़ेंगे चार ऑपरेशंस के बारे में, चार अभियानों के, अमेरिका के चार अभियानों के बारे में। चार अभियानों में से हर बार कोई ना कोई एक अभियान जरूर पूछा जाता है, ये जरूर इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखना है। तो इस वजह से इन चार अभियानों को आपको अच्छे से ध्यान रखना है और इनके आंकड़ों को ध्यान रखना है कि किसके विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए ये अभियान चलाए गए और इसमें कौन-कौन सम्मिलित था, क्या ये अमेरिका के अकेला अभियान था। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। चाहे भले ही इसमें कुछ कम सेना उसकी थी अन्य देशों की, लेकिन था, शामिल तो था वो अन्य जो देश थे, इस वजह से इसको मिलीजुला सैन्य अभियान कहा गया। लेकिन आगे के जो आएंगे वो खुद अमेरिका उनको चलाएगा, उसमें और कोई सम्मिलित नहीं होगा। इन चीजों को आपको ध्यान रखना। ये फ्रंट में रहेगा अमेरिका उन अभियानों में, हालांकि और देशों के साथ भी मिलकर वो स्थिति चलाई जाएगी, बताई जाएगी आपको कि कैसे कैसे हुआ था, पर आपको मुख्य ये आपको ध्यान रखने हैं जो आंकड़े इसमें बताए गए हैं कि पचहत्तर प्रतिशत सैनिक किसके थे, अमेरिका के। ठीक है, सैन्य अभियान अमेरिकी बताया गया था इसमें। अमेरिकी जो जनरल है वो थे नॉर्मन शॉर्जकॉफ। कौन थे? नॉर्मन शॉर्जकॉफ। ये आपको ध्यान रखने हैं, कितने देश इसमें सम्मिलित थे, ये चीजें आपको समझनी है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। इराक के राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन का ऐलान था कि यह सौ जंगों की एक जंग साबित होगा, लेकिन इराकी सेना जल्दी हार गई और उसे कुवैत से हटने पर मजबूर होना पड़ा। हार के बाद उसे कुवैत से हटना पड़ा। प्रथम खाड़ी युद्ध से यह बात जाहिर हो गई कि बाकी देश सैन्य क्षमता के मामले में अमेरिका से बहुत पीछे हैं और इस मामले में प्रौद्योगिकी के धरातल पर अमेरिका बहुत आगे निकल गया है। बड़े विज्ञापनी अंदाज में अमेरिका ने इस युद्ध में तथाकथित स्मार्ट बमों का प्रयोग किया। अब इस युद्ध में कौन से में? प्रथम खाड़ी युद्ध में, या बोल सकते हैं आप ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, ये जो अभियान है इसमें स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया। इसके चलते कुछ पर्यवेक्षकों ने इसे कंप्यूटर युद्ध की संज्ञा दी। अब आपको यह आंकड़ा अच्छे से समझना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए कि स्मार्ट बमों के प्रयोग के कारण आपको यह देख लेना है कि इसको स्मार्ट बमों के प्रयोग के कारण इसको कंप्यूटर युद्ध, कंप्यूटर युद्ध की संज्ञा दी गई थी। कंप्यूटरकृत युद्ध इसको कहा गया था। किसके कारण कहा गया था? स्मार्ट बमों के प्रयोग के कारण। किसके कारण? स्मार्ट बमों के प्रयोग के कारण। चलें आगे देखें। इस युद्ध की टेलीविजन पर व्यापक कवरेज हुई।
और यह एक वीडियो गेम वॉर में तब्दील हो गया। आपको ये अच्छे से ध्यान बता दूँ कि ये दो चीजें आप देख लेना है इस ऑपरेशन के बारे में। मैंने बताया चार ऑपरेशन पढ़ेंगे, उसमें से हर एक अपने आप में एक इंपॉर्टेंट अभियान है, ऑपरेशन है, जिसमें मैंने आपको बताया स्मार्ट बमों के कारण इसको कंप्यूटर युद्ध कहा गया और लाइव, आप इसको लाइव कवरेज के कारण इसमें देख रहे हैं, इसमें आया व्यापक कवरेज, इसको लाइव दिखाया गया था। इस युद्ध को अमेरिका द्वारा लाइव दिखाया गया था, जैसे कि कोई क्रिकेट मैच वगैरह को लाइव दिखाया जाता है, उसी प्रकार से इस युद्ध को लाइव दिखाया गया था और लाइव दिखाने के कारण, व्यापक कवरेज के कारण इसको वीडियो गेम वॉर में इसको तब्दील किया गया, इसको वीडियो गेम वॉर भी कहा गया था। ठीक है, देखिए दुनिया भर में अलग-अलग जगहों पर दर्शक अपनी बैठक में बड़े इम्तिनान से यह देख रहे थे कि इराकी सेना किस तरह धराशायी हो रही है। यह बात अविश्वसनीय जान पड़ती है, लेकिन अमेरिका ने इस युद्ध में मुनाफा कमाया। कई रिपोर्टों में कहा गया कि अमेरिका ने जितनी रकम इस जंग पर खर्च की, उससे कहीं ज्यादा रकम उसे जर्मनी, जापान और सऊदी अरब जैसे देशों से मिली थी। ठीक है, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि उसने अच्छा प्रॉफिट कमाया, जितना उसमें उसकी लागत नहीं लगी थी, जितनी उसमें पैसा इन्वेस्ट नहीं किया था उसने इस युद्ध में, उससे कई गुना उसने मुनाफा इससे कमा लिया। तो कई देशों से ये चीज उसने ये प्रॉफिट कमाया था। सऊदी के देश हों, चाहे वो जर्मनी और जापान और सऊदी अरब जैसे देशों से उसे रकम काफी बड़ी मात्रा में उसको प्राप्त हुई थी या मिली थी। ठीक है, आगे देखें। अब ये देखिए, ये जो हाईवे ऑफ डेथ, ये जो आपको पिक दिखाई जा रही है, इसकी थोड़ी सी डिटेल देंगे, देखें हम कि जले और टूटे हुए वाहनों की यह तस्वीर हाईवे ऑफ डेथ, मृत्यु का राजपथ से ली गई है। कुवैत और बसरा के बीच की इस सड़क पर पीछे हटती इराकी सेना पर पहले खाड़ी युद्ध फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे, 1991 के दौरान अमेरिकी विमानों ने हमला किया था। अब ये जो स्थिति है, ये आप अच्छे से देखें कि कहां की ये तस्वीर है, हाईवे ऑफ डेथ, मृत्यु का राजपथ। कहां की तस्वीर है ये? हाईवे ऑफ डेथ। ठीक है, अब देखें आप कि ये जो तस्वीर है हाईवे ऑफ डेथ की है, मृत्यु का राजपथ। ठीक है, आपको ये अच्छे से ध्यान रखना है, मृत्यु का राजपथ, ये hindi में है इसका, ली गई है। कुवैत और बसरा, कुवैत और बसरा दो क्षेत्र हैं, आप इनको बोल सकते हैं कि दो क्षेत्र हैं ये, कुवैत और बसरा, ये इराक के पास में है या इराकी क्षेत्र है। तो कुवैत से जब कब्जा कर लिया था इराक ने कुवैत पर, और अमेरिका द्वारा वहां पर हमले किए जा रहे थे, तो इराकी जो सेना है, इराकी जो सैनिक है, वो यहां से भाग रहे थे या निकल रहे थे, भगदड़ मची हुई थी इस रोड से, ये जो रोड आपको दिखाई दे रहा है।
इससे वो निकल रहे थे। अब यहाँ पर अमेरिका ने क्या किया, अमेरिकी विमानों ने यहाँ पर भी हमले किए। यहाँ पर एक ट्रैफिक जाम हो गया था जब वो भीड़भाड़ में निकल रहे थे, आम जनता भी यहाँ पर फंसी हुई थी, सैनिक भी भाग रहे थे, तो भारी भगदड़ की वजह से यहाँ पर क्या हो गया, ट्रैफिक जाम हो गया। तो अमेरिका ने क्या किया, यहाँ पर भी बमबारी कर दी इराकी सैनिकों को खत्म करने के लिए, मारने के लिए। तो सोच के देखिए कितना भयंकर खतरनाक हादसा हुआ, कैसा मंजर है ये जो दिखाया गया है, जले हुए टूटे वाहन इस पर दिखाई दे रहे हैं। अब इसमें दिया हुआ है कि कुवैत से निकलकर भाग रहे थे बसरा की तरफ, कि इस सड़क पर पीछे हटती इराकी सेना पर पहले खाड़ी युद्ध फरवरी उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन नाइनटी वन में पहला प्रथम खाड़ी युद्ध जो है अमेरिकी सेना का या अमेरिकी विमानों द्वारा हमला किए गए थे। ठीक है, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है। आगे देखते हैं, देखिए कुछ विद्वानों का कहना है कि अमेरिका ने जानबूझकर सड़क के इस हिस्से पर हमला किया था, जानबूझकर ऐसा उसने किया था। मैदान छोड़कर भागते हुए इराकी सैनिक सड़क के इस हिस्से पर अफरा तफरी भरे ट्रैफिक जाम में फंसे थे और अमेरिकी विमानों ने हमले में उनके साथ साथ कुवैती बंदी और फिलिस्तीनी नागरिक शरणार्थी भी मारे गए। ठीक है, अनेक विद्वानों और पर्यवेक्षकों ने इसे युद्ध अपराध की संज्ञा दी और जिनेवा समझौता का, जिनेवा समझौता का उल्लंघन माना। आपको ये अच्छे से देखना है कि इसमें जो हुआ है, अमेरिकी जो, अमेरिका जो विमान है, उनके अमेरिकी विमानों में क्यों हमले किए, वहां पर इराकी सैनिकों को मारने के लिए, लेकिन उनके साथ साथ कुवैती बंदी, क्योंकि इराक ने क्या किया था ये आपको पता है, इराक ने क्या कर लिया था, कुवैत पर कब्जा जमा लिया था। तो वहां पर आप ये चीज अच्छी तरह से देख सकते हैं कि जब इराक ने कुवैत पर कब्जा जमाया तो वहां पर कुछ कुवैती बंदी भी बनाए थे, तो वो भी मारे गए थे इसमें, इन विमानों द्वारा हमले जो किए गए थे वो भी इसमें मारे गए थे। फिलिस्तीनी नागरिक शरणार्थी भी इसमें मारे गए थे। कौन मारे गए थे? फिलिस्तीनी नागरिक जो शरणार्थी थे वो भी मारे गए थे इसमें। ठीक है, और इस वजह से इसमें आम लोगों की भी मौत हुई या आम लोगों को भी नुकसान पहुंचा। इस वजह से इनको, इस स्थिति को अनेक विद्वानों और पर्यवेक्षकों ने युद्ध अपराध की संज्ञा दी थी। युद्ध अपराध, ठीक है, कौन सी संज्ञा दी? युद्ध और अपराध की, युद्ध अपराध की संज्ञा दी गई थी और जिनेवा समझौता का उल्लंघन माना था, जिनेवा समझौता का उल्लंघन माना था। ठीक है, यह आपको अच्छे से ध्यान रखना है और समझना है। आप अच्छे तरह से समझेंगे जब आप एक से एक पॉइंट रिलेट करके पढ़ेंगे। जैसे मैंने आपको बताया था पहला point operation desert storm, total चार अभियान पढ़ेंगे, चार ऑपरेशन पढ़ेंगे इस पूरे चैप्टर में। और मैंने आपको यह बता दिया कि पहला आपका कंप्लीट हो चुका है ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। इसमें कुछ नहीं था, इसमें मैंने आपको बता दिया कि पहले इराक ने कुवैत पर कब्जा कम जमा लिया था, उसके तेल भंडारों पर कब्जा कर लिया, कुवैत को हथिया लिया था इराक ने, उसने कब्जा कर लिया कुवैत पर इराक ने।
तब यूएनओ द्वारा राजनीतिक प्रयास किए गए, वो विफल रहे, वो सफल नहीं हुए। तब अमेरिका ने या यूएनओ द्वारा फैसला किया गया कि इसको सख्त रवैये के साथ में उसको कुवैत को आजाद कराया जाएगा। और 34 देशों की मिलीजुली छह लाख साठ हजार सैनिकों की सेना ने, इतनी बड़ी जो सेना थी, उन्होंने बल प्रयोग के साथ, मतलब सैन्य कार्रवाई के साथ में कुवैत को आजाद कराने का फैसला कर लिया। उस पर हमला किया गया इराक पर, और इराक क्या जल्दी धराशायी हो गया। सद्दाम हुसैन द्वारा इसको 100 युद्धों का एक युद्ध कहा गया था। और ये जो फैसला, इसके साथ जो सख्त कार्रवाई का जो फैसला लिया गया था, इसको अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज बुश ने नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी थी। क्या दी थी? नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी थी। जो ये आंकड़ा है इतनी बड़ी सेना का, 34 देशों की मिलीजुली सरकार की जो सेना का आंकड़ा है छह लाख साठ हजार, उसमें से अकेले अमेरिका की पिचहत्तर प्रतिशत अकेले सैन्य उसकी थी, अमेरिका की। इस वजह से इसको अमेरिकी सैन्य अभियान की लिस्ट में या में उसमें शुमार किया गया। अमेरिका का ही इसको प्रमुख नेतृत्व दिया गया। इसका जो संचालन कर रहे थे अमेरिकी जो जनरल थे, वो उसका, उनका नाम था सॉर्ज नॉर्मन को। ठीक है, अब आपको ये ध्यान रखना है अच्छे से कि ये पूरा जो आपका स्थिति दिखाई गई है इसमें ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म इसको नाम दिया गया था, ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है क्या क्या स्थिति है इसमें हुई थी। कुवैत को आजाद करा लिया गया था, इसका रिजल्ट रहा था कुवैत को आजाद करा लिया था। इराक की हार हो गई थी, कुवैत को आजाद करा लिया। ये जो मृत्यु ऑफ का राजपथ, हाईवे ऑफ डेथ, मृत्यु का राजपथ की जो तस्वीर है उसके बारे में भी आपको बताया गया कि इसमें कुछ विद्वानों ने ये इसको युद्ध अपराध की संज्ञा दी थी। क्यों दी थी ये भी पता है, क्योंकि कुवैती जो बंदी थे वो भी इसमें मारे गए थे, जो फिलिस्तीनी शरणार्थी थे वो भी इसमें मारे गए थे, आम नागरिकों को हताहत हुई थी, परेशानी हुई थी, नुकसान पहुंचा था। इस वजह से इसे युद्ध अपराध की भी संज्ञा दी गई और जिनेवा समझौता का क्या उल्लंघन माना गया था। आपको ये अच्छे तरह से ध्यान रखना है जितने भी आंकड़े इसके बताए गए हैं और इनमें कुछ है नहीं। ठीक है, आज की class में हमने ये पूरा मैटर जो था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म का ही वो समझा और पढ़ा। आप इसको रिपीटेशन में देखें, आपको एक बार में ही समझ में आ जाएगा। बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैंने बताया है, बहुत छोटे से छोटे स्तर को देख के बताया है आपको, ये एक बार में ही आपको समझ में आ जाना चाहिए। अगर आपकी समझ में एक बार में नहीं आता है तो एक बार इसको कंप्लीट वीडियो को अच्छे से सुने, समझें और उसके बाद में अपनी बुक को पढ़ें, ये फिर आपको पूरा कंसेप्ट समझ में आ जाएगा। क्योंकि बुक और ये जो सिंपल लैंग्वेज जब आपके साथ साथ मिलेंगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। हालांकि इस वीडियो को देखते ही आपको पूरी कहानी समझ में आ जाएगी। मैंने बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको बताया है कि किस प्रकार से इराक ने जो कुवैत पर कब्जा कर लिया था, तो यूएनओ द्वारा फैसला सख्ती कार्रवाई का जो लिया गया था उसमें 34 देशों की मिलीजुली इस देशों के सैन्य अभियान ने या सेनाओं ने उसको आज़ाद कराया था। इसी को ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म कहा गया था। ठीक है, जो आंकड़े हैं ये आपको अच्छी तरह से ध्यान होना चाहिए। कौन उस टाइम पे नॉर्मन शॉर्जकॉफ जो थे अमेरिकी जो जनरल, वो भी उन आपको ध्यान रखने हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति ने, जो अमेरिकी राष्ट्रपति थे जॉर्ज बुश, उन्होंने इसको नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी थी। तो ऐसी ऐसी छोटी छोटी बातें आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। इससे अगले का जो अभियान है, इससे अगले का जो चैप्टर का मैटर है वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट class में। तब तक के लिए आप इसको अच्छे से समझें। धन्यवाद।